नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज का वीडियो है बहुत ही स्पेशल। ज़्यादातर लोगों का ऐसे रिक्वायरमेंट था, हमें तो चाहिए 1 BHK terrace flat, बड़ा सा टेरेस होना चाहिए। तो आज का जो प्रॉपर्टी रहेगा 780 स्क्वायर फीट का 1 BHK का बिग साइज का टेरेस फ्लैट है। नियर बाय स्टेशन, लाइक 2 मिनट का आप वॉकिंग डिस्टेंस में आप रेलवे स्टेशन पहुंच जाएंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कौन सा सिटी है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है, वो सारी चीज़, डाउन पेमेंट, EMI, वो सारी चीज़ इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो को आप लोग देख लीजिए, कमेंट्स करके आपको पूछना नहीं पड़ेगा कौन सा लोकेशन है, कितने प्राइस पे ये वाला फ्लैट आपको मिलेगा। हालांकि स्टेशन के नजदीक है तो अफोर्डेबल प्राइस में ही मिलना चाहिए और अफोर्डेबल प्राइस में ही मिल रहा है। बिल्कुल रेडी टू मूव में आपको ये वाला फ्लैट मिल जाएगा दोस्तों। आज का जो प्रॉपर्टी है 780 स्क्वायर फीट का बिल्टअप एरिया वाला 1 BHK terrace flat है। और सबसे पहले आपको मिल जाता है लिविंग। अगर आप लिविंग के साइज देखेंगे तो लंबा सा आपको मिल जाएगा यहाँ पर लिविंग। अप्रोक्स ये 15 फीट का आसपास लंबाई में आपका लिविंग रहेगा और ऐसे में आपको 9 फीट का आसपास यूज करने के लिए मिल जाएगा ये वाला आपका लिविंग। लिविंग से पहले मैं आपको थोड़ा सा पैसेज का एरिया को दिखाना चाहूंगा। इस तरफ अगर आप देखोगे तो ये है आपका स्टेयरकेस रहेगा। यहाँ पर अभी फिलहाल जो मैं शूट कर रहा हूँ ये 6th वाले फ्लोर पे शूट कर रहा हूँ और यहाँ पर 6th floor पे आपको ज़्यादा फ्लैट नहीं है। यहाँ पर आपका 2 फ्लैट है और इस तरफ आपका 2 फ्लैट, यानी कि 4 ही फ्लैट यहाँ पर अवेलेबल है दोस्तों। सामने की तरफ आपका लिफ्ट रहेगा, जैसे कि आप देख सकते हो पावर बैकअप आपको यहाँ पर लिफ्ट मिल जाता है। आइए चलते हैं एक एक करके देख लेते हैं। फॉल सीलिंग आप देख लीजिए, शानदार सा फॉल सीलिंग यहाँ पर आपको बनाकर दिए गए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। यहाँ पर हमारे पास जो अवेलेबल है ना 3 1 BHK terrace flat available है, बाकी एक सोल्ड आउट हो चुका है। जैसे कि मैंने आपको बाहर बताया, 4 हमारे पास 1 BHK terrace flat available था, उसमें से एक सोल्ड आउट हो चुका है और 3 आपके लिए अवेलेबल है। तो ये आप देख लिया आपने, ये वाला फॉल सीलिंग शानदार सा आपको मिल जाएगा यहाँ पर फॉल सीलिंग और यहाँ पर आपको मिल जाएगा आपका बालकनी। आइए देख लेते हैं। अफोर्डेबल प्राइस में घर चाहिए, टेरेस फ्लैट चाहिए, रेडी टू मूव में चाहिए, तो प्रोजेक्ट में एमिनिटीज़ भी होना चाहिए, तो आप इस वाले प्रोजेक्ट पे विजिट कर सकते हो। साइज आप देख सकते हो 2 फीट का आसपास चौड़ाई में, लंबाई में ये कम से कम 9 9.5 फीट का आसपास मिल जाएगा आपका ये बालकनी दोस्तों। और बाहर का व्यू आप देख लीजिए, कुछ इस तरीके का आपका बाहर का व्यू रहेगा, जैसे कि आप देख सकते हो। पास में हमारा विलेज है तो विलेज का ही आपको यहाँ पर व्यू मिलेगा। आसपास में कुछ आपको बिल्डिंगें नजर आ जाएगा जो कि G+7 G+4 का। अगर मैं स्टेशन की बात करूँ तो सामने जो आप बिल्डिंग देख पा रहे हो G+4 का ये जो बिल्डिंग है, ठीक इसका फ्रंट साइड में ही आपका रेलवे स्टेशन है। हालांकि ये वीडियो शूट हो रहा है वाइट एंगल में तो थोड़ा सा आपको दूर लग रहा होगा, बाकी ये 2 मिनट का आपका रेलवे स्टेशन का आपका डिस्टेंस रहेगा। तो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने पर आपको क्या क्या मिलेगा, इस तरफ आपको मिल जाएगा आपका किचन। किचन को देख लेते हैं, आइए। ये है दोस्तों आपका किचन। अगर इसकी साइज की बात करूँ तो 1 2 3 4 यानी कि 8 फीट के आसपास। ऐसे में आपको मिल जाएगा 6 फीट 7 फीट के आसपास। ऐसे में आपको 7 फीट के आसपास, ऐसे में आपको 8 फीट के आसपास मिल जाएगा ये वाला आपका किचन में यूज करने के लिए जगह। आपका फ्रिज अगर इस कॉर्नर पे आ जाता है ना तो बाकी का पूरा एरिया आपको यहाँ पर यूज करने के लिए मिलेगा दोस्तों। इस तरफ अगर आप देखोगे तो ब्लैक मार्बल का ये आपका प्लेटफॉर्म हो गया, स्टेनलेस स्टील का आपको सिंक मिल जाएगा, पानी आपको मिल जाएगा ग्राम पंचायत कनेक्शन, पीने का पानी। एक्वा के लिए यहाँ पर आपको पॉइंट मिल जाता है, एक आपको पावर पॉइंट यहाँ पर मिल जाता है। वेंटिलेशन के लिए आपको विंडो मिल जाता है, इसे मैं खोल देता हूँ, देख लीजिए कुछ इस तरीके से सेम एज it is आपको व्यू मिलेगा। जैसे आपको लिविंग का व्यू मिला, सेम एज it is यहाँ पर भी आपको व्यू मिल जाता है। एक चीज आपको क्या नहीं मिलेगा वो मैं आपको बता देता हूँ, ये वाला आपको नहीं मिलेगा।
ये आपको किचन ट्रॉली आपका खुद का पैसे से ही लगाना पड़ेगा। जो भी कस्टमर इस वाले फ्लैट को बाय किया है उन्होंने इस वाले काम को किया है, तो ये आपको एक्स्ट्रा पैसा पे करना पड़ेगा। हालांकि आप खुद भी इसे लगा सकते हो, हमारा ज़रूरत नहीं है आपको। इस तरफ अगर आप देखोगे तो ऊपर आपको मिल जाएगा आपका वाटर टैंक के लिए जगह। और काफ़ी सारे लोग पूछेंगे कि ये फ्लैट क्यों दिखा रहे हो, ये फ्लैट अभी क्लीनिंग है। बाकी जो भी फ्लैट है 1 BHK terrace flat, वो सभी का फ्लैट का जो एरिया है ऑलमोस्ट सेम है, लाइक 780 स्क्वायर फीट का चारों फ्लैट का सेम साइज है। तो ये वाला क्लीन है, इसे पोजीशन देना है, इसके लिए हमने फाइनल कलर वगैरह कर दिया है। एक बार सिर्फ एसिड वॉश करके पोजीशन दे देना है दोस्तों। इस तरफ अगर आप देखोगे तो ये है आपका बाथरूम, ये है आपका बाथरूम। साइज आप देख सकते हो 1 2 3 4 5, 5 फीट ऐसे ऐसे में आपको 4 फीट का आसपास मिल जाएगा यूज़ करने के लिए। Wall to wall beautiful tiles आपको यहाँ पर लगा कर दिए गए हैं। इस तरफ आपका विंडो रहेगा, जैसे कि मैंने आपको बताया पोजीशन देना है तो आपने सीपी फिटिंग वगैरह कर दिया है। ऊपर की तरफ है आपका शावर, एक आपको वॉश बेसिन अंदर ही मिल जाता है। अब हम देख लेते हैं इसका टॉयलेट को। ये रहा दोस्तों आपका टॉयलेट, ये रहा दोस्तों आपका टॉयलेट। 4 फीट का आसपास ऐसे में आपको 3 फीट का आसपास मिलेगा as it is wall to wall. यहाँ पर भी आपको सीलिंग लेवल तक टाइल्स इंडियन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इस तरफ है आपका विंडो और यहाँ पर आप वेस्टर्न भी सेट कर सकते हो। फिलहाल तो यहाँ पर बिल्डर ने इंडियन रखा है, अगर आप चाहते हो वेस्टर्न तो आपको इससे अलग से खर्चा करना पड़ेगा। इस तरफ अगर आप आओगे तो इस तरफ आपको मिल जाएगा बेडरूम। ये है दोस्तों आपका बेडरूम। रेडी टू मूव में घर देख रहे हो, टेरेस फ्लैट चाहिए तो मोस्ट welcome. Size आप देख सकते हो 4 न 4, 8 फीट 9 फीट 9.5 फीट का आसपास। ऐसे में आपको 9.5 फीट का आसपास ऐसे में आपको मिल जाएगा 1 2 3 4 यानी कि 8 फीट 8 फीट 4 इंच के आसपास। ऐसे में आपको 8 फीट 4 इंच, ऐसे में आपको 9.5 फीट के आसपास बेडरूम आपको यूज़ करने के लिए मिलेगा। इस तरफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पर भी आपको मिल जाएगा बालकनी। देख लीजिए ये है आपका बालकनी। अगर आप सामने की तरफ देखोगे तो यहाँ से लोकल गुजर रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो, जैसे कि मैंने आपको बताया बिल्कुल पास में ही है। थोड़ा सा जूम करके देख लीजिए, ये है आपका लोकल ट्रेन। CST के लिए यहाँ से लोकल ट्रेन गुजरता है। पास में आपका हाईवे भी है, जस्ट आपका ट्रैक क्रॉस करेंगे तो उस तरफ है हाईवे और रेलवे स्टेशन आपका ये 4 माले का जो बिल्डिंग है। अभी लोकल ट्रेन स्लो हो गया जैसे कि आप देख सकते हो, तो यहाँ पर ही अभी आपका रेलवे स्टेशन, ये जो बिल्डिंग है 4 माले का, वहाँ से ही आपका स्टेशन स्टार्ट हो जाता है। तो प्राइम लोकेशन पे दोस्तों प्रॉपर्टी मिस मत कीजिए। रेडी टू मूव में आपको मिल रहा है। 1 BHK option available है और 1 BHK terrace flat आपको मिल जाएगा। 1 RK चाहिए, 1 RK का भी ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। सभी का प्राइस इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। इस तरफ अगर आप आओगे तो ये है आपका टेरेस, देख लीजिए बड़ा सा टेरेस चाहिए। इसका टेरेस का जो साइज़ है वो भी मैं आपको रफली एक काउंट करके बता देता हूँ ताकि एक आपको वीडियो का माध्यम से पता चल जाए। 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, हाँ बराबर, ये 14 फीट। ऐसे में आपको 14 फीट और डोर से जहाँ से अभी कैमरा है वहाँ से अगर आप देखोगे तो 1 2 3 4 5 6 7 8 यानी कि 16 फीट।
16 फीट और वहाँ पर 1 फीट है तो 17 फीट। ऐसे में आपको 17 फीट का आसपास मिलेगा, ऐसे में आपको 14 फीट का आसपास मिलेगा। तो आप एक आइडिया लगा लीजिए, वीडियो में शायद थोड़ा किसी को छोटा भी लग रहा होगा, किसी को बड़ा भी लग रहा होगा। ऐसे में आपको 14 फीट, ऐसे में आपको 17 फीट का आसपास यूज़ करने के लिए मिलेगा। और यहाँ पर कुछ भी नहीं है, जैसे कि आप देख सकते हो फिलहाल ये 6th floor पे मैं अभी शूट कर रहा हूँ। G+6 का 3 बिल्डिंग है हमारे पास, जिसमें से ये वाला बिल्डिंग ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है और यहाँ का पोजीशन आपको इमीडिएट मिल जाएगा। और दूसरा जो बिल्डिंग है उसका एक आधा साल तक लग सकता है, क्योंकि उसका अभी RCC complete हुआ है, उसका ब्रिक वर्क का अभी काम चल रहा है। और तीसरा वाला जो बिल्डिंग है वो है अभी जस्ट अभी प्लिंथ का काम हुआ है, उसका आपको थोड़ा सा वर्क लगेगा। अगर आपको रेडी टू मूव में चाहिए, नियर बाय स्टेशन प्रॉपर्टी चाहिए, तो आप इस वाले प्रोजेक्ट पे विजिट कर लीजिए। यहाँ पर आपको मिल जाएगा 1 RK, 1 BHK, 2 BHK, sorry 2 BHK आपका अवेलेबल नहीं है। बाहर का व्यू आप देख लीजिए, कुछ इस तरीके का आपको बाहर का व्यू मिलेगा। टेरेस से आपको जो व्यू मिलेगा ना दोस्तों, ये आपका माउंटेन का व्यू मिलेगा, प्लस आपको यहाँ पर सिटी का व्यू आपको यहाँ पर मिल जाता है दोस्तों। अब मैं आपको एक एक करके बता देता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ का प्राइसिंग बताना चाहूँगा। यहाँ पर आपको मिल जाएगा 1 RK 13 lakh with registration में, जिसका एरिया रहेगा अप्रॉक्स आपका 365 380 का आसपास का एरिया रहेगा आपका 1 RK। 1 BHK 540 550 से आपका स्टार्टिंग रहेगा 1 BHK, और उसका जो प्राइस रहेगा ना दोस्तों 18 लाख विद रजिस्ट्रेशन में आपको मिल जाएगा। 13 लाख 13.5 लाख का बजट में आपको 1 RK मिल रहा है। उसका ऊपर का भी वेरिएंट है, प्राइस अगर ज़्यादा जाता है तो आपका एरिया भी आपको बड़ा मिलेगा। 1 BHK जैसे कि मैंने आपको बताया 540 से लेके 580 के आसपास तक आपको मिल जाएगा। 585 स्क्वायर फीट का भी अवेलेबल है। बजट के अकॉर्डिंग आप शिफ्ट हो सकते हो। आप अगर आपको ये वाला टेरेस फ्लैट लेना है जिसमें आपका बड़ा सा टेरेस मिल रहा है, प्लस आपको एक 1 BHK का प्रॉपर 1 BHK का आपको मिल रहा है, तो आपको ये वाला फ्लैट चला जाएगा 26 lakh with registration which is negotiable. Again 26 lakh with registration which is negotiable रहेगा, इसमें आपको और कुछ भी चार्जेस देना नहीं है। 26 लाख में भी नेगोशिएबल हो जाएगा। आप नेगोशिएबल आप फ़ोन पे नहीं कर सकते, ऑन टेबल बैठ के अगर आपको प्रॉपर्टी पसंद आता है तो आप नेगोशिएबल कर सकते हो, एक फाइनल कोटेशन लेके आप जा सकते हो। अगर आपको बुकिंग वगैरह करना है तो हमारे पास 3 फ्लैट अवेलेबल है। जो अभी मैं दिखा रहा हूँ ये तो अभी सोल्ड आउट हो चुका है। सेम आपका कॉपी पेस्ट उस तरफ है। सेम व्यू का अगर आपको चाहिए तो सेम व्यू का भी हमारे पास ऑप्शन अवेलेबल है। बाकी हमारे पास यहाँ पर 6 फ्लोर पे 3 1 BHK का फ्लैट अवेलेबल है दोस्तों, वो भी टेरेस फ्लैट। बजट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पर जा सकते हो। डाउन पेमेंट की बात कर लेते हैं, इस वाला फ्लैट के लिए कम से कम आपका 2.5 से 3 लाख का आसपास आ जाएगा। 1 RK आपको 1 से लेके 1.5 लाख का आसपास चल जाएगा। 1.5 से लेके 2 लाख का आसपास एक 1 BHK proper 1 BHK आपको मिल जाएगा। इसके लिए जैसे कि मैंने आपको बताया 2.5 से लेके 3 लाख का आसपास आपको डाउन पेमेंट पे करना पड़ेगा। डिपेंड करेगा आपका सिविल इनकम, बैंक आपको कितना लोन देता है। अब ये प्रॉपर्टी कहाँ पर है, इतने शानदार प्रॉपर्टी अफोर्डेबल प्राइस में जो मिल रहा है, ये प्रॉपर्टी है शेलू रेलवे स्टेशन से गिन के आपका 2 से 3 मिनट का वॉकिंग रहेगा, इससे ज़्यादा नहीं रहेगा। आप जब भी आएंगे खुद आप पैदल आ सकते हो, एक आप टाइम लगा के देख सकते हो कि 2 से 3 मिनट ही जाता है आपका रेलवे स्टेशन।
तो रेडी पोजीशन पे आपको मिल रहा है। आप काफ़ी सारे लोगों को शेलू के बारे में नहीं पता रहेगा। शेलू है रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट, तालुका कर्जत, मेन मुंबई से तकरीबन 2 घंटे का डिस्टेंस में आते हैं शेलू सिटी। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आप सभी लोग को पसंद आया होगा। 1 RK के लिए EMI कितना जाएगा? अप्रोक्स आपको 10 से 11 हज़ार के आसपास जाएगा। प्रॉपर 1 BHK आपको 15,000 के आसपास जाएगा और इस वाले फ्लैट के लिए कम से कम आपका 18 से 20 हज़ार का आसपास जा सकता है। डिपेंड करेगा कि आप डाउन पेमेंट कितना देते हो। 15 साल 20 साल के लिए आप लोन ले सकते हो। Thanks for watching. मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।